लोग बचे कैसे होंगे?
के बाद मालगाड़ी कोरोमंडल से जा टकराई। हादसे में तीन सौ तीस से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है और करीब हजार लोग घायल हो चुके हैं।
ओह!
coromandel express पश्चिम बंगाल में कोलकाता के हावड़ा स्टेशन और तमिलनाडु और
सुबह चार बजे एक ऐसी घटना घटी जिसकी उम्मीद शायद वहां पे रहने वाले लोगों को बिल्कुल भी नहीं रही होगी, जो कि एक घंटे पहले उतर चुके होंगे, जो एक घंटे बाद उतरने वाले होंगे। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ उड़ीसा में जो अभी तीन train का टकराव हुआ है, वो बहुत ही ज़्यादा भयानक है। हे हेलो फैमिली, नमस्ते, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे, अपने पेरेंट्स के ख्याल भी काफ़ी अच्छे से रख रहे होंगे। I wish कि आप और आपकी फैमिली हमेशा हेल्दी वेल्दी रहे और एंजॉय करे। उड़ीसा में तीन train आपस में टकरा गई है और जिसमें मरने वालों की जो संख्या है वो तीस, चालीस, पचास बिल्कुल भी नहीं है। जैसे जैसे ये दिन बढ़ रहा है वैसे वैसे मरने वालों की संख्या की गिनती भी बढ़ती जा रही है। इसकी तस्वीरें देखने में बहुत ही ज्यादा भयानक है, जो एक नॉर्मल पर्सन बिल्कुल भी नहीं देख पाएगा। मरने वालों की संख्या तीन सौ से लेकर के पाँच सौ से ज्यादा इंक्रीज हो चुकी है। देखिए क्या रीजन है इसके बीच में कि उड़ीसा में इतनी ज्यादा प्रॉब्लम हो गई है। आखिर क्या रीजन था इन तीन train के टकराव का? एक नहीं, दो नहीं, लेकिन तीन train के टकराव का। गलती किसकी थी यहाँ पे? यहाँ पे गलती क्या train चलाने वाले लोको पायलट की थी, या जो स्टेशन मास्टर था उनकी थी, या या किसी की साजिश थी? इस वीडियो को पूरा देखिएगा, शायद कुछ देखने को मिल जाए। और जितने लोगों ने भी इस हादसे में अपने और अपने लोगों की जान गंवाई है, उन सब की आत्मा को शांति मिले। तो चलिए पहले वीडियो को पूरा देख लेते हैं, इसके बाद इसके बारे में थोड़ी सी बातें करेंगे। Let's get started. Oh my God, कितनी बुरी तरीके से एक के ऊपर एक train चढ़ चुकी है, तीन ट्रेनें वो भी
उड़ीसा के बालासोर में बहनागा बाजार स्टेशन के पास हादसा दिल दहला देने वाला है, जहां शुक्रवार को तीन ट्रेनों की आपस में भीषण टक्कर हो गई।
बालासोर में। हम्म हम्म
बहनागा स्टेशन के पास S M V B Howrah express, Coromandel express मालगाड़ी की आपस में भीषण टक्कर हुई। सबसे पहले हावड़ा एक्सप्रेस की मालगाड़ी से टक्कर हुई, उसके बाद मालगाड़ी कोरोमंडल से जा टकराई।
देखिए my God, यहाँ के लोग बचे कैसे होंगे?
हादसे में तीन सौ तीस से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है और करीब हजार लोग घायल हो चुके हैं।
ओह
coromandel express पश्चिम बंगाल में कोलकाता के हावड़ा स्टेशन और तमिलनाडु और चेन्नई के बीच चलती है। इस हादसे में पंद्रह बोगियां पटरी से उतर गई, सात बोगियां पूरी तरीके से पलट गई, कई लोग अभी भी बोगी के अंदर फंसे होने की बात कही जा रही है।
ओह my God, ओ
रेस्क्यू ऑपरेशन भी लगातार जारी है। शुक्रवार शाम को हादसे की खबर टुकड़ों टुकड़ों में सामने आई। पहले coromandel express और मालगाड़ी की आपस में टक्कर की खबर थी, उसके बाद हावड़ा एक्सप्रेस की टक्कर की बात सामने आई और देर शाम स्थिति साफ हुई।
हम्म।
तीन ट्रेनों की यहां पर टक्कर हुई है। हादसे की जो तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं वो बेहद ही भयावह है। उन्हीं से आप ये अंदेशा लगा सकते हैं कि मृतकों का आंकड़ा अभी और भी बढ़ सकता है।
इसमें लोग बचे कैसे होंगे, मैं तो ये सोच रही हूँ।
पहले ये आंकड़ा तीस था, फिर पचास हुआ, सत्तर हुआ और देखते ही देखते आप अंदाजा लगा सकते हैं कि अब तक तीन सौ तीस से ज्यादा लोगों की यहाँ पर मौत हो चुकी है।
हम्म।
तो अंधेरा छटा तो हादसे की तस्वीरें साफ होती गई।
हम्म।
बहनागा बाजार इलाके में रात भर चीख पुकार मची रही। सामने आया कि train के डिब्बे के मलबे में अभी भी कई शव फंसे हुए हैं।
इसकी तस्वीर देख करके ही इतना ज्यादा शौक हो रहा होगा, वो तो वहां के लोग जो प्रेजेंट होंगे उनका क्या हाल हो रहा होगा।
coromandel express के कई एसी कोच अगले ट्रैक पर गए थे, लिहाजा इसमें मौत के आंकड़े सबसे अधिक हैं। एन डी आर एफ को बोगियों के बीच चिपके शवों को निकालने के लिए गैस कटर का इस्तेमाल करना पड़ा।
ओ।
तो वहीं कई घायल ऐसे भी हैं जो क्षतिग्रस्त बोगियों में भी फंसे हुए हैं। प्रधानमंत्री ने इस हादसे पर दुख जताया है। इसके साथ ही मृतक के परिवार के लोगों को दस दस लाख मुआवजे का ऐलान किया है। तो वहीं घायलों के लिए दो दो लाख मुआवजा राशि का ऐलान किया गया है। उन्होंने बाकायदा रेल मंत्री से बातचीत भी की है और हादसे की पूरी जानकारी ली।
हम्म।
रेल मंत्री ने इस हादसे पर दुख जताया और जांच की बात कही है। इसके साथ ही आपको बता दें कि राष्ट्रपति, गृह मंत्री समेत कई दिग्गजों ने इस हादसे पर अपना दुख व्यक्त किया है।
जांच तो बिल्कुल होनी चाहिए।
वहीं इतने बड़े हादसे के बाद पूरे देश में शोक का माहौल है।
स्थिति तो आप सिविल एडमिनिस्ट्रेशन से पूछिए, हमारे जो बंदे आए हुए थे यहाँ पे सब लगे हुए हैं कल रात से और दोनों एक साथ मिलकर ही काम कर रहे हैं। एंड the details about कितने क्या कैजुअलिटी हुआ आप उनसे थोड़ा लगातार लगे हुए कल रात से लगे हुए
हम्म। पूरी तरीके से तो आएगी भी नहीं, क्योंकि पूरे लोगों का पता लगाना बहुत ही ज्यादा इम्पॉसिबल नहीं कह सकते हैं, लेकिन इतनी ज्यादा बोगी एक दूसरे के ऊपर आ चुकी है कि।
हैं। टीम तो सारे लगे हुए हैं अपने अपने जगह पे जहाँ पे हो रखा है। अभी इनका एग्जैक्टली कहाँ पे किस जगह पे लगा है वो थोड़ा आगे जाके देखना पड़ेगा आपको। लगातार है, अभी लगे रहे और भी कॉलम आ रहे हैं कलकत्ता से।
हमारी कल रात से हमारी छह टीम लगी हुई है यहाँ पर और हमारे डॉग्स भी लगे हुए हैं और हमारी मेडिकल टीम भी लगी हुई है और लगातार हम काम कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
जितना बन सके हम लोग सभी मिलकर काम कर रहे हैं।
सर, जो यहाँ पे train के अंदर में कुछ लोग फंसे हुए थे, क्या अभी तक निकाल लिया गया है?
जितने थे लाइव विक्टिम लगभग हम लोग निकाल लिए हैं और अभी जो भी डेड बॉडीज है उनको हम लोग निकाल रहे हैं।
हम्म।
कब तक लग रहा है सर कि ये पूरा लगभग कब कितना टाइम लग सकता है इस चीज़ को अभी क्लियर होने में?
टाइम तो अभी आस्ते आस्ते निकाल रहे हैं, जल्दी तो हो नहीं सकता है, देखते हुए कई की मैंगल्ड बॉडीज है, हा? तो इसीलिए अपने आप का सेफ्टी को देखते हुए हमको काम करना है, हो जाएगा जल्दी।
और भी क्या टीम आ रही है सर?
नहीं, बस छह टीम है जी।
आपका नाम आप भेजिए।
हमारा नाम जेकब किस्पोट्टा है, मैं सीनियर कमांडेंट हूँ, मुंडली में बेस्ड हूँ।
एक्सीडेंट है ये, और सभी दिवंगत आत्माओं के साथ हमारी प्रार्थना है।
हम्म, बहुत ही ज्यादा बुरा हुआ।
कल रात से continuously railway, N D R F, S D R F और राज्य सरकार सभी मिलके रेस्क्यू का ऑपरेशन कर रहे हैं।
हम्म,
कंप्लीट मोबिलाइजेशन किया गया है। बालेश इधर बालेश्वर की तरफ से, उधर भुवनेश्वर की तरफ से कंप्लीट मोबिलाइजेशन किया है। टाटानगर से, सब जगह से मोबिलाइजेशन किया है ताकि मैक्सिमम इस तरह की इस तरह की बड़ी ट्रेजेडी में
my गॉड,
जितना एफर्ट लगाया जाए उतना कम होता है। सभी उन सभी उन सभी परिवारों उन सभी परिवारों के साथ मेरी प्रार्थना है जिनके परिवार का मेंबर इस ट्रेजेडी में चले गए, और सभी जहां पर भी best possible health care facility होगी, चाहे कटक में, भुवनेश्वर में, एम्स में, इधर कलकत्ता में, कहीं पर भी जो best possible health health facility होगी वो दी जाएगी।
बहुत ज्यादा उन लोगों के तो पेन का कोई अंदाजा ही नहीं लगा सकता कोई। हम्म।
कंपेंसेशन का अमाउंट कल रात में रेलवे की तरफ से डिक्लेयर हो गया था।
हम्म।
एक हाई लेवल कमेटी भी ऑलरेडी डिक्लेयर हो गई है जो कि इस पूरे एक्सीडेंट में इंक्वायरी करेगी। कमिश्नर रेल सेफ्टी को भी बुलाया गया है, वो भी इंक्वायरी करेंगे और इस प्रॉब्लम के, इस एक्सीडेंट के रूट कॉज में जाएंगे।
हम्म।
किस किस कारण से ये प्रॉब्लम हुई वो पूरा का पूरा टेक्निकल से और किस भी कारण से हुई हो वो समझा जाएगा।
हम्म।
सर क्या कोई इंडिकेशन अभी तक है किस कारण से हो सकता है?
अभी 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 सारा का सारा फोकस रेस्क्यू पे है और कंप्लीट।
इसमें कई सारे लोग भागीदारी होते हैं, इसके बारे में आखिरी में बात करेंगे। और बहुत बड़ी देखा आप लोगों ने कितना ज्यादा भयानक व्यू था, इसको देख करके ही आंखों में इतना ज्यादा आंसू आ गया, तो वहां के लोगों का क्या हाल होगा। और जो लोग इनमें अपनी जान गंवा चुके हैं, अपने लोगों की जान गंवा चुके हैं, कोई अपने घर जा रहा होगा, कोई अपने घर से आ रहा होगा अपने काम के लिए, तो उनके घर का हाल क्या होगा वो हम और आप ये वीडियो देख करके भी अंदाजा नहीं लगा सकते हैं। बहुत बुरा हुआ, ऐसा बिल्कुल होना नहीं चाहिए। और ये जिस भी कारण हुआ उन कड़ी से कड़ी कार्रवाई तो जरूर होनी चाहिए। मेन रीजन तो यही है, या तो पटरी खराब होगी या तो स्टेशन मास्टर की गलती होगी जो सिग्नल नहीं देख पाया होगा, कंस्ट्रक्शन की फॉल्ट होगी, जो कि अपने पैसे बचाने के लिए बहुत सारे रिश्वत दे देते हैं और उसमें कई सारे मटेरियल नहीं डालते हैं। कुछ तो ऐसी प्रॉब्लम होगी, लेकिन उनकी छोटी सी प्रॉब्लम की वजह से कितने लोगों की जान चली गई, बहुत ही ज्यादा बुरा लग रहा है। इसमें तो मरने वालों की संख्या बताई गई है, लेकिन ऐसी कोई इमेज सामने आई नहीं है जिसमें देखा जा सके कि छोटे से बच्चे होंगे यार उसमें, उनके मम्मी पापा होंगे, बुजुर्ग होंगे, लेडीज होंगी। और जैसा कि सबसे ज्यादा रोना तो तब आ गया जब इसमें बोला गया डब्बे आपस में इस तरीके से टकरा चुके हैं, इतना ज्यादा टकरा चुके हैं कि लोगों की बॉडीज भी चिपक गई है डब्बे में, उनको निकालना इम्पॉसिबल हो रहा है। गैस कटर से काट करके और तब उनकी बॉडी निकाली जा रही है। ऑब्वियस सी बात है कि ये जो धनराशि देने के लिए सरकार ने सहमति दिखाई है, उससे उनके घर वालों का तो कोई, उनके दुख को कम तो बिल्कुल नहीं किया जा सकता है, लेकिन यह है कि थोड़ा सा उनको हेल्प मिल सकता है। मेरी सांत्वना उनके साथ है और जितने लोग भी इसमें अपनी जान गंवा चुके हैं उनकी आत्मा को शांति मिले। तो ये न्यूज़ बहुत ज़्यादा बैड थी, मुझे लगा कि इस पे कुछ बोलना कहना चाहिए, तो हमने कहा बहुत ही ज़्यादा सैड न्यूज़ है। उड़ीसा तो एक ऐसी प्लेस बन चुकी है जहाँ पे हादसों का और ट्रामा का ख़त्म ही नहीं होता है। अभी तो ये रेल हादसा हुआ है, लेकिन जैसे ही अभी बारिश का सीज़न आएगा वहाँ पे बाढ़ की भी समस्या इतनी ज़्यादा होगी कि क्या ही कहा जाए। उड़ीसा निचला इलाका पड़ जाता है, उस, उसकी फिजिक्स भी बिल्कुल सही नहीं है, ज्योग्राफिकल कंडीशन भी उतनी सही नहीं है, इसलिए ऊपर से जितनी भी बारिश के मौसम में नदियां बह करके आती है वो सब की सब उड़ीसा में भी कलेक्ट हो जाती है। यही रीजन है कि वहाँ पे बाढ़ इकट्ठा हो जाता है, बाढ़ का पानी आ जाता है, बाढ़ आ जाती है, साइक्लोन आ जाते हैं। क्या कहा जाए, उड़ीसा के लोगों के साथ बहुत ही ज्यादा सांत्वना है देश के लोगों का। तो thank you so much for watching me till last. Bye, take care.